ये उत्तर प्रदेश के ग़ाज़ीपुर का मोहम्मदाबाद इलाका है। हमारे ठीक पीछे बाहुबली नेता मुख्तार अंसारी का पैतृक निवास है और गुरुवार को जब से ये खबर आई कि उनका बांदा मेडिकल कॉलेज में इलाज के दौरान निधन हो गया, उसके बाद तब से यहाँ पे लोगों के आने जाने का सिलसिला जो है वो लगातार बना हुआ है। आ, इसकी औपचारिक जो पुष्टि है वो एक मेडिकल बुलेटिन के द्वारा की गई, जिसमें बताया गया कि तिरसठ साल के मुख्तार अंसारी को तकरीबन आठ बज के पैंतालीस मिनट पर इलाज के लिए लाया गया और नौ बज के पचास मिनट पर उनका निधन हो गया। उनकी हालत जो है काफ़ी नाजुक थी, उनको बेहोशी के हालत में वहाँ पर लाया गया था और वहाँ पे नौ डॉक्टरों की टीम ने उनको रिवाइव करने की कोशिश की, लेकिन वो मुख्तार अंसारी को बचा नहीं पाए और उनका कार्डियक अरेस्ट से निधन हो गया। यहाँ पे हम आपको दिखाना चाहते हैं कि जो माहौल है, कई सारे पुलिस बल यहाँ पे तैनात है। चप्पे चप्पे पे पुलिस वाले आपको यहाँ पे नज़र आएंगे अगर आप इस इलाके में प्रवेश करते हैं। और साथ ही यहाँ पर प्रशासन के जो आला अधिकारी हैं वो लगातार एक तरीके से गश्त लगा रहे हैं पूरे इलाके का। यहाँ के सारी जो दुकानें हैं वो बंद नज़र आ रही हैं, उनमें ताले पड़े हुए हैं और जो आसपास के बाज़ार भी हैं वो भी बंद नज़र आ रहे हैं। ये एक तरीके से अंसारी परिवार के राजनीतिक प्रभाव को भी दर्शाता है कि यहाँ पे कितने लोगों की उनसे सिंपथी जो है एक तरीके से जुड़ी हुई है और लोगों का, जैसा हमने आपको बताया, यहाँ पे आने जाने का जो सिलसिला है वो अभी भी चल रहा है। अभी फ़िलहाल जो है मुख्तार अंसारी का पोस्टमार्टम बांदा मेडिकल कॉलेज में किया जा रहा है। वहाँ पर उनके बेटे उमर अंसारी और उनके बड़े भाई अफजाल अंसारी और परिवार के कुछ और सदस्य भी मौजूद हैं और उनकी मौत को लेके जो है तमाम तरीके के आरोप जो हैं परिवार वालों की तरफ से सामने आए हैं। उनके बेटे उमर अंसारी का एक बयान आया है कि मुख्तार अंसारी ने मैजिस्ट्रेट को चिट्ठी लिखकर अपनी जान को खतरा बताया था और ये बात कही थी कि उनकी स्लो पॉइजनिंग की जा रही है। और यही बात दो दिन पहले उनके भाई अफजाल अंसारी ने मीडिया को एक बयान में दी थी, जब मुख्तार अंसारी को आईसीयू में इलाज के लिए भर्ती कराया गया था और अफजाल अंसारी उनसे अंदर मिल के आए थे, तो उन्होंने कहा था कि मुख्तार अंसारी ने बताया कि उनके खाने में जहर मिलाया गया है और ऐसा पहली बार नहीं हुआ। और उनका कहना है कि उसके पहले भी तकरीबन 40 दिन पहले ऐसी घटना उनके साथ हुई थी। तब उनको डिस्चार्ज करके वापस जेल भेज दिया गया था, लेकिन उसके दो दिन बाद फिर उनको गुरुवार शाम को जेल से फिर मेडिकल कॉलेज इलाज के लिए लाया गया और उनकी हालत जो है काफ़ी नाजुक थी, बिल्कुल बेहोशी की हालत में उनको वहाँ पर लाया गया था। तो आ, उनके परिवार वालों की तरफ से अब ये जो बयान आए हैं ये राजनीतिक बयानों में भी अब एक तरीके से गूंजते हुए नजर आ रहे हैं। उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री और बसपा सुप्रीमो मायावती ने भी कहा है कि अगर परिवार वाले इस तरीके की आशंकाएं जता रही हैं तो फिर उसके बाद सरकार को एक उच्च स्तरीय जांच करनी चाहिए। और समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता रामगोपाल यादव का भी इससे मिलता जुलता बयान आया है कि अगर ये तथ्य में कोई सच्चाई है तो फिर उसके बाद ये काफ़ी चिंताजनक है और सरकार को इसकी एक निष्पक्ष जो है जांच करनी चाहिए। कांग्रेस की तरफ से भी इसी तरीके का एक बयान सामने आया है और उनका कहना है कि जेल के अंदर भी कई लोग जो हैं वो सुरक्षित नहीं हैं और सरकार को इसमें जांच करके सब कुछ साफ करना चाहिए। सरकार की तरफ से कोई औपचारिक बयान अभी आया नहीं है, सिर्फ मेडिकल बुलेटिन के माध्यम से ही उन्होंने जानकारी दी है। लेकिन मुख्तार अंसारी जो है वो एक उत्तर प्रदेश की पॉलिटिक्स में काफ़ी बड़ा चेहरा माने जाते थे और उनके भाई जो है वो भी सांसद रह चुके हैं, उनके परिवार वाले अभी विधानसभा में सदस्य हैं। तो उनका जो एक राजनीतिक प्रभाव है और उनकी जो पृष्ठभूमि रही है वो कंट्रोवर्शियल भी रही है। उनके खिलाफ जो कई सारे मुकदमे हैं, यहाँ पे जो थाना है उसमें हिस्ट्री शीट में उनके खिलाफ पैंसठ मुकदमे जो है दर्ज हो चुके हैं, उसमें तीन में उनका कन्विक्शन हुआ है और उसी में वो सज़ा बांदा जेल में काट रहे थे। उसके पहले वो पंजाब के एक जेल में थे और आ, कुछ साल पहले उनको पंजाब से लाकर उत्तर प्रदेश के जेल में जाकर आ, रखा गया। तो इस तरीके की पृष्ठभूमि उनकी रही है। आ, अब ये देखना होगा कि उनका जो शव है वो बांदा मेडिकल कॉलेज से पोस्टमार्टम के बाद कितनी देर में Ghazipur यहाँ लाया जाता है। यहाँ पे पास ही के कब्रिस्तान के अंदर उनको दफनाने की इंतज़ाम किए जा रहे हैं और यहाँ पे जैसा हमने आपको बताया कि भारी तादाद में पुलिस बल मौजूद है और प्रशासन के अधिकारी जो हैं वो मौजूद हैं। सरकार भी ये कोशिश करेगी कि वो एक तरीके से कोई कॉरिडोर क्रिएट करे ताकि वहाँ से जो शव है उसको जल्द से जल्द यहाँ पोस्टमार्टम के बाद पहुँचाया जा सके।